Isabella Thoburn degree college यानी it college lucknow में एडमिशन प्रक्रिया फ़िलहाल चालू हो चुकी है। एडमिशन लेने के लिए आपको करना क्या है, जल्दी से हम आपको वो बता देते हैं। सन 2020-2021 के सेशन के लिए आपको क्या करना है, इस ईयर के सेशन के लिए सबसे पहले आपको खोलनी है isabella thoburn degree college की वेबसाइट। वेबसाइट के यूआरएल हम कोशिश करेंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आप खोल पाएंगे, या फिर ऊपर देखिए ये आप याद कर लीजिए I T college dot A C dot in slash I T T C. Okay, ठीक है, आप खोलेंगे कुछ ऐसा वेबसाइट का इंटरफेस आपका खुलेगा और देखिए ये वेबसाइट है। तो सबसे पहले आप फ्लाइट करेंगे, नीचे कुछ इमेजेस वगैरह आएंगी, थोड़ा और नीचे जाएंगे तो देखिए यहाँ पे नोटिफिकेशन आ रहा है, फ़ोटो के जस्ट नीचे आप देखते रहिएगा, न्यू करके न्यू नोटिस, फिर new click here for B A, B S C, B H S C and B com part one admission application form, इस पर हम क्लिक करेंगे तो एक नया यूआरएल खोलेगा, नया यूआरएल इससे खुल जाएगा। देखिए नया जो यूआरएल खुला है कुछ ऐसा इसका इंटरफेस आ गया है। जो नई वेबसाइट हमने उस पर क्लिक किया था तो देखिए फिर उसके नीचे isabella thoburn college, online payment, college of professional studies, मतलब MBA जैसे कोर्सेज़ के लिए कॉलेज ऑफ प्रोफेशनल स्टडीज़ पे आप क्लिक कर सकते हैं। लेकिन आपको B A, B S C, B com, B H S C या इन कोर्सेज में दाखिला लेना है तो आप डिग्री कॉलेज पे क्लिक करेंगे। जैसे आप डिग्री कॉलेज पे क्लिक करेंगे, नीचे यूजी एडमिशन और पीजी बीएलआईसी एडमिशन लिख के आ जाएगा। फिर आप यूजी एडमिशन पे क्लिक कर देंगे। अगर आपको अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज़ के लिए एडमिशन लेना है B A, B S C, B com के लिए तो, तो आप यूजी एडमिशन पे क्लिक कर देंगे। यूजी एडमिशन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इंस्ट्रक्शंस आ जाएंगे। बीएससी बायो और मैथ्स के लिए 55% मार्क्स होने ज़रूरी हैं। बीएससी ऑनर्स होम साइंस के लिए और बीकॉम के लिए 50% और बी आर्ट्स के लिए 45%। स्क्रॉल करते जाएंगे नीचे, एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू करेंगे। इसमें प्रोसीजर वगैरह सारा कुछ आप पढ़ सकते हैं। तो आप फर्स्ट टाइम यूज़र हैं या already have an application number, तो आपको अगर आप पहली बार फॉर्म भर रहे हैं, सिंपल सी बात, पहली बार तो क्लिक here पे क्लिक करना है। क्लिक here पे क्लिक करने के बाद name of candidate, 10 digit mobile number, Aadhaar card number, select course, ये सारा कुछ आपको भरना होगा। मान लीजिए कैंडिडेट में मैं भर दे रहा हूँ, आप अपना नाम डाल दीजिएगा। फिर मोबाइल नंबर आपको भरना है, तो मोबाइल नंबर आपको ये भी भर लीजिए। फिर आधार कार्ड नंबर आपको भरना है, तो एकदम एग्जैक्ट सही जानकारियों के साथ आप इसमें अपनी डिटेल भर देंगे। फिर आपको कोर्स सेलेक्ट करना है, course B A, B S C, B com कोई भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, जो भी आप जिस भी कोर्स में एडमिशन लेना है। मैं बी ए सेलेक्ट कर दे रहा हूँ। बाकी चीज़ करके आपके फ़ोन पे एक ओ टी पी आएगी।
देखिए मैं फ़िलहाल सेंड ओटीपी पे क्लिक कर रहा हूँ। देखिए फिर कुछ ऐसा स्क्रॉल हो रहा है आ, करने के बाद, और ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पे चली जाएगी सेंड ओटीपी क्लिक करने के बाद। फ़िलहाल मैं ये फॉर्म नहीं भर रहा हूँ या फिर नहीं भर पा रहा हूँ ये भी कह लीजिए, क्योंकि यहाँ आधार नंबर खुद वेरीफाई कर रहा है नाम के साथ। फ़िलहाल मुझे अपना एप्लीकेशन फॉर्म भरना नहीं, तो मैं आपको सिर्फ और सिर्फ प्रोसीजर बता सकता हूँ। तो यहाँ से आप फर्स्ट टाइम यूजर हैं, ये इसमें सारी डिटेल भरेंगे, ओटीपी पे क्लिक करेंगे, ओटीपी आपके फ़ोन पे जाएगा, उसमें ला के यहाँ ओटीपी नीचे एक कॉलम खुल जाएगा, उसमें ओटीपी आप भर लेंगे। फिर वहाँ से आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, आपको एक एप्लीकेशन मिल जाएगा, एप्लीकेशन नंबर मिल जाएगा, पासवर्ड मिल जाएगा। फिर ऊपर लिखा है ऑलरेडी have an application number, फिर क्लिक here, उसके सामने आप क्लिक करेंगे, क्योंकि आपके पास ऑलरेडी अब एप्लीकेशन नंबर मिल चुका है, आपके मोबाइल पे और ईमेल आईडी पे सेंड कर दिया जाएगा। आप यहाँ एप्लीकेशन नंबर भरेंगे, मोबाइल नंबर भरेंगे, फिर से यहाँ पे आपको अपना कोर्स सेलेक्ट करना है, B A, B S C, B com, जो भी आपका कोर्स होगा। फिर आप वैलिडेट यूजर डिटेल पे आप क्लिक करेंगे तो सारा कुछ आपका प्रोफाइल खुल जाएगा। वहाँ से आपको फॉर्म भरना है, उसके बाद एक पेमेंट का मोड आएगा, वहाँ से आपको फिर पेमेंट करना है जो भी फीस है एप्लीकेशन की। अगर आप किसी भी दशा में एप्लीकेशन नंबर आप भूल गए हैं, नहीं जान पा रहे हैं, तो आप फॉरगेट एप्लीकेशन नंबर करेंगे, आप अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, उस पर ओटीपी जाएगी, फिर उसके बाद आप अपना एप्लीकेशन नंबर पा जाएंगे। तो फ़िलहाल इस तरह आप IT college का एडमिशन फॉर्म भर सकते हैं। अगर कोई भी डिटेल चाहिए या फिर कोई समस्या आती है तो लिख भेजिए नीचे कमेंट बॉक्स में, आप उसका हल देंगे। बनाए रखिए द यूनिवर्सिटी कनेक्शन। धन्यवाद।